वीडियो में बताई गई खाद को जब आप अपने पौधों में यूज़ करेंगे तो आपके पौधों में जो बैक्टीरिया मतलब जो कीड़े वीड़े लग जाते हैं वो आपके पौधों से दूर हो जाए। मैं Hardik और आपका एक बार फिर से स्वागत है farming with Hardik YouTube channel में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि अपने पौधों से कीड़े कैसे भगाएं। ज़्यादातर लोगों के घर पे आसानी से मिल जाएगा। तो अगर आपका ऐसा कोई गुड़हल का प्लांट है और उस पर काफ़ी सारे फूल आ रहे हैं और आपको कई फंगस या जो कीड़ों की दिक्कत नहीं दिख रही, तो आप ऐसे प्लांट में मत दीजिए, क्योंकि ऐसे प्लांट में जो छोटी चिड़िया आती है वो इस प्रॉब्लम को दूर कर देती है और इस कीटनाशक को डालने से उनको भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो आप ऐसे छोटे प्लांट में इसे दीजिए। तो आपको सबसे पहले कॉर्निल ले लेना है और उसको अच्छे से धो लेना है पानी से, क्योंकि इस पर एक गाढ़ापन रहता है, तो आप जब इसे धोगे तो आपको पता चल जाएगा। फिर आपको एक लीटर पानी ले लेना है और एक लीटर पानी के अंदर आपको कॉर्निल के छोटे छोटे टुकड़े करके उसके अंदर भर देना है। और ये कॉर्निल आपको बताऊंगा मैं अब आगे इसका कैसे यूज़ करना है और कैसे अपने प्लांट में देना है और कैसे इसका स्प्रे भी आप कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको इसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेना है, आपको एकदम बारीक बारीक टुकड़ों में इसे तोड़ लेना है। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने ये बारीक टुकड़ों में तोड़ दिया और इसे दो घंटे के लिए आप ऐसे ही छोड़ दीजिए। दो घंटे बाद का रिजल्ट आप देख सकते हैं। अब आप कोई सूती कपड़ा ले लीजिए और उसके अंदर स्प्रे बोतल के अंदर आपको वो पानी भर लीजिए सूती कपड़े की सहायता से। अब आप इसे अपने plants को दे दीजिए। और मैं हाँ कह रहा हूँ कि अगर आपका कोई फूल का प्लांट है और उस पर काफ़ी सारे फूल आ रहे हैं और उसमें ये कीड़ों की दिक्कत नहीं दिख रही तो आप उसमें मत डालिए, क्योंकि जो छोटी चिड़िया रहती है वो उनको कीड़ों को खा जाती है। अगर आप ये डालेंगे तो वो उनको भी ऐसे इससे परेशानी हो सकती है और वो आपके पेड़ों से दूर भी जा सकती है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है। अगर आपके पास कोई सब्जी का प्लांट है तो आप उसे दे सकते हैं, या कोई छोटे प्लांट जिनमें ऐसी प्रॉब्लम है उन्हें ही आप ये खाद दे दीजिए। आपको स्प्रे के रूप में इसे यूज़ करना है, आप इसे डाइव नहीं करने की जरूरत है, आप इसे सीधा ही अपने plants को दे सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा दूर तक करना है तो आप अपनी बॉटल के अंदर प्रेशर बना के ऐसा सेट कर दीजिए जिससे वो चारों तरफ है। अगर आपको जैसे कोई पॉइंट पे कीड़ा दिख रहा है तो आप उस पर प्रेशर से भी पानी डाल सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को Subscribe.